हमने स्टॉक्स ढूंडे, आइंटिफाइ करें, तब तक एक और इंट्रिस्टिंग, अपने समवर्धन मदरसन की बात करी थी, दूसरा है रेमंड, रेमंड का ज़रा स्टॉक दिखाईएगा, आज बहुत बढ़िया 6% के आसपास का मूव एक समय 8% की तेजी थी, दरासल कार पर बार लिस्ट होने जा रहा है, कब होगा, क्या होने वाला है, ये सारी डिटेल के साथ यतिन स्टॉडियोज में मौझूद, ये कब होने वाला है, पर तो लिस्ट होने वाला है परसों, परसों, टेंटिटिवली जो एक्चेंज का अप्रूवल आया है, वो आया है, 5th September क और Raymond Lifestyle वो बिजनस है जो पहले Raymond का Core हुआ करता था जो जो फैबरिक बिजनस है जो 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 पना सूट फूट बनाते हैं आप जो शर्टिंग बिजनस है वो सारा का सारा बिजनस जो है वो अब Raymond Lifestyle में चला गया है और अभी आप जो 6% स्टॉक उपर देख रहे हैं वो जादतर रियल स्टिड बिजनस है तो जो Core बिजनस है जो Raymond Lifestyle का है वो 5th September को लाँच होने वाला है आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Raymond जो है अभी जो Lifestyle बिजनस जो आपका लिस्ट होने वाला है उसके अंदर Park Avenue, Raymond, Park Ethnics by Raymond और Color Plus जैसे ब्रैंड्स को हाउस करेगी ये कमपनी अगर हम बिजनस की बात करें तो कमपनी का फोकस रहा है कि वेडिंग सीजन और जो शादियां होती है भारत में लगबग 50 लाग से जादा शादियां होती है हर साल उस बिजनस सेग्मेंट पर फोकस किया जाए और आगे जाके जो बंगलादेश और चाइना की जो opportunities है textile सेक्टर में उसको कैसे capitalize किया जाए कमपनी ने yesterday एक analyst meet रखी ती और जो commentary है उसके अंदर core category है जो cash cow है वो है obviously branded clothing business जो Raymond के suit वगएर आप देखते हैं लेकिन जो new categories है ethnic wear, inner wear, sleep wear, international retail यहाँ company जो है एक नई category बनानी वाली है जहां से growth आएगी guidance जहां तक की सवाहल है company 600 से 700 growth के free cash flow का guidance दे रहा है हर साल और अगर हम बात करें 12 से 15 का sales growth यह करने वाली है company और double EBITDA expect कर रहे हैं FI 28 तक और अगर हम बात करें realistic expectations की तो बहुत सारे brokerage की बहुत सारी commentary है लेकिन जो management कहता है वो यह है कि आगे जाके free cash flow बहुत ज़ादा होने वाला है और store addition भी इतना ही aggressive होगा तो Raymond lifestyle जिस धन्दे से अपन Raymond को जानते थे वो अब personal list होगा अब भी जो है वो basically सारा real estate नहीं है brokerages जो आप बात चड़ी तो देखे तीन-चार brokerages है मोतिला लोसवाल को तो लगता है कि साढ़े 500-600 क्रोड का company profit कर सकती FI26 lifestyle business और जो list होने वाला है वो systematics को लगता है कि यहां से अगर हम 10 times EV EBITDA देडे broadly सब businesses को on and average तो 2300 रुपे की base value बनती है लेकिन आज जो report आई है बड़ी वो है Ventura की जहां Raymond lifestyle पे उन्होंने 30,000 क्रोर market cap का expectation रखा है लगभग 4927 रुपे का base case जो उनका normal valuation है वो बैट रहा है क्योंकि अगर हम listed entities की बात करें तो विदान्द fashion जो मानेवर के नाम से जाना जाता है उसकी बहुत बड़ी market cap हो चुकी है और उसके सामने Raymond एक बहुत बड़ा player है जिससे उनको लगता है कि यहां से काफी अच्छी growth देखने को मिल सकती है और यह जो Indian wedding और ceremonial play market है उस पे company focus करती है और Raymond को यह significant re-rating candidate की तरीके से देख रहे हैं क्योंकि जो wedding market है और जो textile market है यहां एक branded pure play business आपको मिल रहा है जहां जैसी कि मैंने पहले का उनको expectation है कि market capitalization 30,000 कोड तक आने वाले quarter में जा सकता है 30,000 कोड और यह जो दूसी रिस्टेट इंटिटी है 14,000, 15,000 कोड उपेगी तो कोई मिलाकर पेता है तो value unlocking काफी यह रेमन लाइफस्टाइल लिस्ट होने आएगा शेयर बजार में तो उससे पहले यतिन ने सारी डिटेल आपके साथ शेयर कर दी रेमन के चार्ट पे गेडिया साब आप बताओ कैसा mood बढ़िया अप मूव वापिस अपने momentum gather करने की कोशिश तो कर रहा है अगर जो रेमन का डेली चार्ट में देखो तो हमें लगता है कि एक वीक का consolidation हुआ था और आज वो consolidation उपर की तरह breakout हुआ है weekly charts पे inside bar pattern बनाया है तो हमें लगता है कि यह जो अपनूव स्टार्ट हुआ है वो 23, 80, 2400 तक चल सकता है इसके लिए हमें लगता है कि जो breakout है उसमें अभी भी steam लेफ्ट है हमें लगता है कि आगे आने वाले दिनों में positive momentum continue रह सता है उपर की तरह ओकी रेमन समीन वाई जड़ा आप एक कि आम आप ऑप आसरा मॉप है ज़की बहुल देफ्ट सकता है कि वह जड़ा कि आपक चल सकता है